हां परस्ट फिकर पहले बनाएगे हम MP SM SP और जो मूड है वो उसी प्रम में लिख देगे हैं A O O आप A तर्क वाकित को कैसे लिखते हैं? SP bar equal to zero होता है उसकी जगह यहां पर हो जाएगा MP bar equals to zero O Tarkuvaak में SM bar not equal to zero इसी तरह से SP bar not equals to zero यहां तक प्रोब्लम सॉट आउट हो गई है सभी की? यह सेर हाँ यहां तक बिटा आपको हर प्रपोजीशन को लिखना आना चाहिए इसके बाद डाइग्राम जब बनाएंगे तो बार बार में रिपीट करणा है आपको तक सर्क्री में आपस में बराबर काटते होगे आप जब सर्क्री बना रहे हैं गलत बना रहे हैं एस पी एम तीन सर्क्री तीनों सर्क्री का हमने जो पद है यह टर्म है उनके नाम लिख दीजिए एस पी एम अब वें डाइग्राम के जो बेसिक रूल हैं उनको रिमाइंड कीजिए और मेमुराइज कीजिए पहला रूल हम क्या बोल रहे थे कि पहला रूल है कि सबसे पहले यूनिवर्सल प्रमिसेश को हम ड्रॉ करेंगे दूसरा है यदि दोनों यूनिवर्सल है तो जिसमें पी टर्म है अर्थात जिसमें मेजर टर्म है उसको ड्रॉ करेंगे तीसरा नियम था, यदि दोनों पॉट्टिकुलर प्रपोजिशन हैं या पॉट्टिकुलर प्रमसेज हैं, दोनों तो पहले किसको करेंगे, जिसमें प्री टरम है उसको करेंगे तीनी चीज आपको याद रखनी हैं और कंक्लूजन को ट्रॉण नहीं करते हैं तो दो हमारी प्रेंसेस आई एक ये एक ये एक ये तो दौनों प्रेंसेस में पहले किसको करेंगे जो यूनिवर्सल हो यूनिवर्सल प्रेंसेस पहली है फिर हम रिपीट कर रहा है यहां से आप लोग सुनिए कैसे इसको करना है घबडाने की बात नहीं होती है सबसे पहले वो सरकिल खोजिए जिसकी बात कर रहा है तो दो सरकिल की बात कर रहा है फिर क्या है अगरिकल इसको हटाना है किससे हटाना है जो दूसरा सरकिल है तो यहाँ पर है M P बार, तो क्या हमको बोलना है M से P हटा दो, M बाले सरक्ल से P बाला सरक्ल हटा दिजे, जब जीरो कहते हैं तो आपको लाइनिंग से सेडिंग करने हैं उसकी यह इंप्री क्लास को सो कर रहा है हमने यह सेडिंग कर ली आपने सबने सेडिंग देखी क्या हमने यह सेडिंग सही किया है नो सर्थ नो सर्थ हाँ वेरी गूड क्यों क्योंकि यह को सानप छोड़ रहे है तो सैटिंग हमारी यह होगी ठीक तो हमने यह प्रपोजीशन की सेडिंग कर दी अब दूसरी प्रिम्सेश है उसको लेते हैं दूसरी प्रिम्सेश बोल आए है कि S और M का सर्कल देखो पहले यह F का हो गया यह M का हो गया आप पढ़ना सीखिए जिसमें बार है उसको हटा दीजिए किस से अटा दीजिए जो दूसरा सर्कल उसके साथ है तो क्या हुआ है S सर्कल से M अटा दीजिए ठीक है S सर्कल से M अटा दो S सर्कल से M वाला यह किया है हम नीचे इसको अटा दीजिए तो बचा पूर्शन इतना यह पूर्शन हमारा बचा ये करा ये जीरो नहीं है जब आता है कि जीरो नहीं है तो हम लोग क्या समझते हैं वहाँ पर कुछ है इंप्टी क्लास नहीं है that means there is something that something is denoted by x this something को हम x से denote कर देते हैं तो अब x यहां पर लिखना है अब ये x की कंडिशन कहां पर हम लिखेंगे x की पोजिशन क्या होगी इस पर हम ये टाउट इसलिए थोड़ा सा हो रहा है क्योंकि एक ये वाला जो लाइन है बीच में जा रही है तो हम x कहां लिखेंगे यहां लिखें तो problem कि यह वाला पूर्तक छूड़ जा रहा है इतना यह भी है यहां लिखें तो यह वाला छूड़ जा रहा है तो ऐसी condition में हम x को line के बीच में लिखते हैं एसी condition में कि जब doubt हो कि x इधर है या इधर लिखें तो जो बीच में line आई है यदि इस पस्ट मिलना आए आपको तो उसके बीच में हम x की positioning करते थे जब दौनों प्रम्सिस आपने ड्रॉ कर ली तो conclusion की हो रही है conclusion क्या बोला है as such हो रहा है कि नहीं हो रहा है बस देखता है यदि conclusion as such draw हो गया है प्रम्सिस से तो हम argument को valid मान लेंगे और नहीं तो invalid मान लेंगे exactly जो conclusion बोला है वही होना चाहिए exactly suppose कुछ नहीं करना है अपने मंद से कुछ नहीं करना है इस पी बाग तो कौन सा पूर्शन हुआ एस वाले से पी वाला बाग अटा के एस वाले से पी वाला पूर्शन हमने हटा दिया तो ये वाला जो पूर्शन बच रहा है ये इस पूर्शन में बोला है कि ये जीरो नहीं होना चाहिए not equals to zero means वहाँ पर x होना चाहिए तो देखिए क्या यहां पर x है नहीं है यह x यहां के बीच में है तो हमको पता नहीं इधार है यह इधार है दूसरी बात यह इसका आधा पूर्शन इंप्री क्लास भी सो कर रहा है पहले से तो जो conclusion कह रहा है वो नहीं हो रहा है इसलिए ये argument invalid हो जाएगा आपका AOO first figure argument is invalid अवैद है इतनी बात समझ में आ रही है आपको अपने मन से कुछ नहीं करना है जो चीज बोला है एक्जेक्टिडी वही फॉलो करते जाहिए बस आप दूसरा भी आपको भी लेते हैं आपने बोला I A I और पिटा इस चीज और इंपोर्टेंट याद आगई आप लोग वाटसेप पर जब पुशन लेज रहे हैं तो लिक सही नहीं रहे हैं लापर भाई मत कीजे जैसा हमने बुला की प्रेशस को अलग कीजे प्रेशन की लिए लिए लाइन कीजे इसके बाद कंक्लूजन ट्रॉट लो कीजे पूरा फिगर बनाना है फिगर क्या होती है आपको कही बार बताया MP फिस SM और SP I को कैसे लिखते हैं SP not equals to 0 I को कैसे लिखते हैं SP not equals to 0 SP की जगह यहाँ पर क्या लिखा है MP, तो लिख देंगे MP not equals to 0, यह तर्क बाद को कैसे लिखते है, SP bar equals to 0, तो यहाँ पर SP की जगे क्या है, SM, तो यहाँ पर हो जाएगा SM bar equals to 0, और यह conclusion वाजी लाइन, इसके बाद SP क्या है, I proposition SP not equal to 0, आपने लिख लिख लिया, आपका अधा काम को काम, तीन सर्कल बनाएए, A को S मानी है, दूसरे को P मानी है, तीस नीचे वाले को M मानी है, तुरांथ, आपको टिप्स में रूल होनने चाहिए, हमेशा, बैंड आई ग्राम के रूल, हम बार बार बोल लाएँ, आपको सबसे पहले, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल प्रिम्सेस, पकड़िये यूनिवर्सल प्रिम्सेस कौन सी है, सेकेंड वाली, A प्रपोजिशन, यूनिवर्सल है, यूनिवर्सल प्रपोजिशन क्या बोल ला है, S, M बार एक पल्टू जीडो, उसके पहले, आपको पढ़ लेंगे, S और M एस का सर्क्ल देखा, एम का सर्क्ल देखा, क्या आप बोला है, एस वाले सर्क्ल से, एम वाला सर्क्ल अटा दीजे, एस वाले सर्क्ल से, एम वाला, यह देखिए, एम वाली लाइन गई है, यह लाइन, एम वाली सर्क्ल, इसको हटा दीजे, तो इतना पुर्शन बचा, यह प इसके पास second premises पे आई है, second premises बोल ला है, M P not equals to zero, मतलब M बाला आपको circle और P बाला circle, M और P बाला circle में किसी को किसी से हटाना है, कहीं बाहर लगा है, नहीं लगा है, क्या बोलना है MP क्या मतलब हुआ कि वो portion जो MB है और P भी है तो M वाला portion और P वाला portion यह होगा ना दोनों यह वाला portion यह कह रहा है कि यह 0 नहीं है जब 0 नहीं है तो हमने बोला कि क्या होगा कुछ होगा उस कुछ को कैसे हम दर साते हैं X से तो X लिखेंगे अब X लिखेंगे फिर आप डाउट में आ गए कि X कि तर लिखेंगे यह लाइन बीच में जा रही है तो X हम बीच में लिखेंगे आप conclusion देख लिए यह सच बोला है वो हो गया है कि नहीं conclusion बोला है कि SP वाला portion 0 नहीं होना चाहिए तो X पी बाला portion कोन चाहिए यह बाला यह 0 नहीं होना चाहिए मतलब इस portion में X होना चाहिए तो X कहीं नहीं है इस पश्ट रूप से नहीं है हम बोलना है बार बार जो conclusion बोलना है वो इस पश्ट रूप से follow होना चाहिए तो X नहीं है X यहाँ पर है यहाँ पर doubtful है इसी तरह से आधा यह पहले से empty class हो गोला है तो यह argument strongly invalid हो गया मतलब invalid हो गया कि आप इसको कभी भी valid लिख दिए तो बहुत बड़ी गलती हो जाएगी आपसे invalid यह आधा empty class पहले से हो रहा है X की position अनिश्यत है undetermined है इसको decide नहीं कर पा रहा है कि X इधार है कि यह इधार है इसलिए X की जो positioning है वो clear नहीं है first नहीं है तो आपको ऐसी condition में argument आपका क्या हो रहा है invalid और कोई question बिटा इसी तरह से कोई problem आई हो Venn diagram आप समस्ते रहेंगे जब से खुद नहीं करेंगे 4-5 question आपको खुद करने है वहाँ पर problem आ रही है उस problem को बताईए तब तो आप Venn diagram की problem आप solve कर सकते हैं उसको आप लोगोंने कोई और समस्त्या हो पुचिए किसी भी बच्चे को कि अब लेक दो बच्चे पूचते हैं वागी लग रहा है सब को आप लोगोंने को आप लोगोंने को आप लोगोंने को बच्चे देखिए वाटा class सभी के लिए होती है एक तो online classes चल रही है और online classes में हम यह identify नहीं कर पा रहा है कि कौन सा बच्चा समझ रहा है कौन सा बच्चा नहीं समझ रहा है इसलिए आप लोगों को भी responsibility आप लोगों की है कि आप बताए हमको तब तो हम समझ भाएंगे कि हाँ यहां पर प्रॉब्लम आ रही है आपकी नहीं तो हम पढ़ा के चले जाएंगे प्रॉब्लम आपकी सस्टेन करेगी हम इसा डरेंगे आप लॉजिक से फिर कोई बच्चा नहीं चलिए अभी हम एक दो कुश्यन और आपको कर रहे हैं आज की क्लास के बाद हम बेंड डाइग्राम नहीं पढ़ाएंगे क्लास में अभी बता रहें इस टिकली अगला टॉबिक हम सुरू कर देंगे कल से अगला टॉबिक हम नहीं आई ओ पोर्थ विगर आप नाना सिख रहे हैं इस तरह से आदर कि स्टी ऐ अंति आ योशिग्रम उसी मूड़को असी क्रम में लिख दीजिए E, I, O इसको आप लिख लिजिए E proposition को कैसे लिखते हैं Venn diagram में E को S की इकपल स्टू जीरो तो यहां पर P M इकपल स्टू जीरो I को कैसे लिखते हैं M S not equals to zero और O को S की बार not equal to zero आपने तीनों प्रपोजिशन लिख लिख लियां आप चाह करेंगे सरकेल S, P, M फिर एकदम मन में आप तुरंद आप memorize किजी अपने रूल को reminder सबसे पहले यूनिवर्सल प्रपोजिशन को करेंगे यूनिवर्सल प्रपोजिशन कौन होती है A और E और E आपर है कि प्रपोजिशन को कर लिन्या इमें बोला P, M equals to 0 तो P M कौन सा पोर्षन हुआ? जो P और M का पोर्षन है तो पी बाले सर्केल और एम बाले सर्केल का जो कॉमन पोर्षन है मतलब जो पीवी है और एम भी है वो क्या है वो जीरो हमने जीरो इसको सेट कर दिया तुसरी जो रेस्ट परपोजिशन है हमारी उसको कंसीडर कर लेते हैं M as not equals to 0. M as कौन सा पोर्षन हुआ? यह. M भी है और S भी है. किसी में किसी को उठाना नहीं है. बार नहीं है क्योंकि यह वाला पोर्षन. यह कह रहा है, not equals to 0. So not equals to 0 means X. So X आपको लिखना है. अब X कहां लिखे हैं? तो यह तो सबस्ट है कि X हमको यहीं पर लिखना पड़ेगा. क्योंकि यह पहले से EMPTY CLASS हो कर रहा है. तो वहाँ पर आप इंटर्फियर करनी सकते हैं. इसलिए X सबस्ट रूप से अलग लिख देंगे. यदि यहां पर एक पहले से EMPTY CLASS नहीं होता तो X बीच में लिख देंगे. लेकिन ऐसा नहीं है. इसलिए जितनी आपके सेज जगह बच रही है, वहाँ पर आपने X से आपने लिख दिया. आप कंक्लूजन देख लिजे क्या बोला है? कंक्लूजन देख लिख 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 इसलिए यह argument valid आपकर EIO4 वैलेड अब यह देखिए यह वाला एक्स यहां पर भी वैलेड है यहां पर भी आता तो वैलेड होता और यहां पर भी आता तो भी वैलेड हो जाता क्योंकि एक्स जो है इस पोर्चन की बात कर रहा है इस पोर्चन में एक्स कहीं न कहीं होना चाहिए तो मिल किया आपको एक्स यहां पर था इसलिए यह argument valid हो गया और आपको हमने बताया था पहले भी class में कि EIO एक ऐसा mood है जो तो फर्स्ट फिगर, सेकेंड फिगर, थर्ड फिगर और फूर्थ फिगर सभी फिगर में valid होता है common sense है यदि EIO mood का किसी भी फिगर में आप चाहे वेंड डाइग्राम हो चाहे फैल्सी जो कुछ भी आप निकाल रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं, invalid निकल ला है तो, valid आ रहा है तो आप सही कर रहे हैं अब इसके अलावा भी वेंड डाइग्राम से संबंदित कोई भी प्रिष्ण, थिओरी वाले प्रिष्ण हमने आपको बताये हैं कहीं है तो एक आद दो और चंसीडर कर लेते हैं आपके लिए एक और थिओरी वाला करते हैं आज यस सब्सक्राइब अव्ज आछ आपकोंवड़ आईयन अ क्यास уже किमदा माज़ार रहें bamboo ंबर ग wam थिओरी ओरी नहीं हमने आपकोंवड़ित विग्रा भी हुरी से अढ़खजा मैं इसक्वरती आपकोंवड़ों हज. ठाहर ंऄ रचे. झाल झाल कर दिया पैले प्रिम्सेश सभी राजनेतिक स्वार्थी हैं ढूसरा जो फ्रमसेश है वह सुछ लेखक स्वार्थी है Undeal des bypass aspect इस पैता जब कभी आर्गुमेंट के रूप में वालत लेंग्वेस जब हो तो उसका आपको सब कुछ पता करना है मूड भी पता करना है और फिगर भी पता करना है और जब फॉर्म दिया होता है आर्गुमेंट फॉर्म दिया होता है जैसे EIO3 तो आपको मूड भी पता हो गया और फिगर भी पता हो गयी लेकिन इसमें आपको mood भी पता करना है और figure भी पता करना है तो mood क्या है, जो क्रम है, आधार बाक्ट को निशकर्ष का वो, और जो figure निकल के आएगी, वो figure तो सबसे पहले हम आधार बाक्टों की पहचान कर लेते हैं की कौन से आधार बाक्ट हैं सबका आप बहुत सिंपल से हैं, पहला आधारवा कौन सा है? सर, इंग्लिश में भी बता दीजिये All politicians, all politicians are self-centered सभी राजनेतिक स्वार्थी हैं, ठीक है? दूसरा proposition है, some Some writers are self-centered Therefore, conclusion है, some writers are politicians ठीक है, तो पहले मैं, all politicians are self-centered दूसरे मैं, some writers are self-centered Conclusion में, some writers are politicians तो पहला वाला proposition क्या निकल के आई? बोलिये A A है ज़र पहली बाली प्रोपोजिशन, A इंग्लिश में और साथा, इंडी में, सभी दूसरी बाली प्रोपोजिशन, A है, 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 बैरिगुड कुछ है, पकी स्री वाली? है है, है, conclusion है यह कि आमने लाइन ड्रोपी आप लोग लाइन नहीं ड्रोपर रहा है, conclusion को पाइपर्केट नहीं करना है कि वह conclusion है यह हमारा मूट निकल के आगे है, अब figure हमको निकालनी है, तो figure निकलना बहुत आसान, निसकर्स का SP देखिए, प्रेडिकेट टर्म, किसी भी प्रपोजिशन में है, सब्जेक को प्रेडिकेट ही होंगे, ठीक है, अब निसकर्स का P जहां पर हो, वो क्या हो जाएगी, मेजर प्रम से हो जाएगी, और पहले ही लिखी जाएगी, पी, पी, राजनितिक ठर्म क्या है इसका, मेजर टर्म, राजनितिक का P, P यहां पर आ गया, लेखर, S टर्म है, S यहां पर आ गया, और जो दोनों में कॉमन होता है, जो कॉमन टर्म होगा दोनों प्रमिसिस में, उसको क्या बोलते हैं, तो पहली बाली हो मादी प्रपोजिशन आई, व क्या आई, P, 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 N, दूसरी, S, M, अभर कंक्लूजान? SP कौन्सी फिगर आगे? तर second figure second figure हां ठीक है? second figure आगे, very good आप इस प्लोग वेन डिःग्राम की तरह लिख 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 लेते हैं यह हो गया आपने तीनों प्रपोजिशन को लिख लिया आप क्या करेंगे बस आप बना रहा है तोड़ा छोटा बना रहा है पहले को है दूसरे को पीज तीसरे को है सिर्फ आपने आर्गूमेंट में केवल SPM लिख दिया और उस टन को नहीं लिखागी S कौन सा टन था तो भी आपका कुश्यन गलत है S क्या था आपका लेखाग तो S के ब्रैकेट में आपको लेखाग लिखना जरूरी है P क्या था? राजनेतिक और M क्या था? स्वार्थि यह लिखना बहुत जरूरी है यदि आर्गूमेंट है कुश्यन में, लेंग्वेज में है तो आप यदि S.P.M. अके लिख दिया और आपने टर्मों के नाम नहीं लिखे S.P.M. के कौन सा टर्म एसको डिनोट कर रहा है कौन सा P को, कौन सा M को तो आपका गलत हो जाएगा भली आपने पूरा प्रोसेस सही अपनाया हो इसलिए मैं बार बार आपको बोल ला हूँ कि जो बोल ला हूँ इसको जहां से सुनिये और इसको एकदम एक्जामनेशन में गल्ती मत किजेगा आपने तीनों टर्म लिखती है अब आपको कुछ नहीं आप प्रोसेस में आजाईए कि सबसे पहले हम यूनिवर्सल प्रोपोजीशन को करेंगे यूनिवर्सल प्रोपोजीशन क्या है पहली है पी एम बार क्या बोला है पी एम बार पी से एम को हटा दो पी से एम को हटा दो यह वाला पूर्चन बचा यह जीरो है जीरो करते है दूसरी प्रेमिसेस में आ गए हम S M not equals to 0 S और M का सर्कल देखेंगे S और M के सर्कल में कौन सा पूर्चन? S M मतलब जो S भी है और M भी है यह वाला पूर्चन यह कह रहा है कि यह जीरो नहीं है मतलब S है तो देखेंगे आगे है S बीच में आएगा अब क्या बोला है S P not equals to 0 S P पूर्चन कौन सा हुआ जो S का और P का कॉमन पूर्चन है वो S P पूर्चन हुआ जो S V और P V है यह वाला पूर्चन था यह कह रहा है कि यह 0 होना चाहिए 0 है S परी not equals to 0 0 नहीं होना चाहिए means X होना चाहिए इस पूर्चन में लेकर ऐसा नहीं X की यह वाली position जो है वो भी doubtful है कि X इधार है या इधार है और यह आधा पहले से ही 0 है इसलिए जो निशकर्ज बोल ला है वो exactly follow नहीं हो रहा है प्रमिसस से इसलिए argument क्या हो जा रही है invalid और लिख देंगे A, I, I quantity करती second figure argument A invalid यह भी लिखना जरूरी है figure भी mood of figure लिखना जरूरी है A, I, I second figure argument is invalid ठीक है देखिए आप ज्यादा तर आपकी जो आर्गुमेंट आपने किये या आर्गुमेंट फॉर्म बाले कुशन किये वो क्या है invalid सो हो रहे है वैसे भी जब हमना इस रूवात में class की थी तो बताये थे आपको की जब हम चार फिगर और चार प्रपोजीशन का कॉम्बिनेशन परमुटिशन करेंगे तो कुल 256 मूट्स बन जाते हैं उन 256 मूट्स मूट्स में केवल और केवल कितने बैलिट मूट है 19 तो 19 केवल आपको वैद विन्यास मिलेंगे मूट के 19 17 मूट ही वैलिट मिलेंगे तो EIO के 4 हो गए और बाकी जो आपको मिलेंगे जो हमने बार बार आसे ला रहे हैं टारी यह सब बतागे लिखवाए थे कि फस्ट फिगर आईगी तो केवल चार मूट है आप ट्रोच चेक करते रहे हैं वहाँ से आप डाइग्राम भी जब बना रहे हैं तो आपने देखिए जो हमने लिखवाए थे फस्ट फिगर में कौन-कौन से वैलिट मूट है केवल वही वैलिट होने चाहिए सेकंड फिगर में केवल वही वैलिट है यदि आप सेकंड फिगर में उनके अलाबा कोई और आप बैलिट कर दे रहे हैं तो मतलब आप प्रॉसेस में गल्ती कर रहे हैं कहीं ना कहीं आपने गल्ती की है वो ब्रह्मसत्य है जो आपको लिखाए गए हैं या जो बताए गए हैं जो बुक में हैं परस्ट में चार सेकंड में चार इस तरह से जो हमने पूरे आपको बताए थे और नहीं आपको ने लिखे हैं तो बहर बुक में हैं चाह वो हिंदी की हो और चाहे इंगलिस की हो हर बुक में हैं किसी बच्चे से से शेर भी कर सकते हैं हमने शेर भी किया था आप बोलेंगे तो परसनल भी खर कर देंगे कोई प्रॉबलम नहीं है ठीक है तो उससे आप एक करने केivan कि यह फिगार हमने निकाली ही तो हमारी व्यरेंट हो रही है गाली है ट्नैपने पना धूर तो ठीक है, ओके है, ये डाउट पूलो रहा है, तो इसके मतलब आप कही ना कही गल्दी कर रहा है, तो ठीक, और इसके लावा आप बैंड डाइग्राम की लास्ट प्रॉब्लम बताईए, कोई समस्या हो तो, कोई भी बच्चा है, बटा, सर, एक बार, AEE 3 बता दिए, एकबर AEE 3 बता दिए, एकफ़ा, AEE 3, यही बोल लाव ना? यह सर ठीक है ठीकर बताओ पहले अठीकर क्या होती है बता? अठीकर क्या होती है बता? MP, MS, SP बेरी गूड इसी तरह अचे मूट लिखतो क्रम मैं A, E, E ए तरखवाग को कैसे लिखते हो? SP बार एकपल टू जीरो लिखते हो ना? यहाँ पर क्या हो जाएगा? MP बार एकपल टू जीरो? SP बेरी जीरो? MS बेरी जीरो SP बेरी जीरो इतनी बार सुझागी? अठीकर क्या हो जीरो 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 SP बेरी जीरो SP पर के रूल क्या हो इसरे पहले यॉणिवर्सल का प्रपोजिशन फार्फोजिशन को कॉंचिडर करते हैं तो यॉणिवर्सल कोंची होती हैं A और E ए और यहां दोनों हैं, पहला नहीं हम अप्लाई ही नहीं हुआ, तुरंट दूसरे, कि तरह बढ़ जाओ, दूसरा क्या कहता है, यह दी दोनों युनिवर्सल है, तो किसको करोगे, जिसमें P है, ठीक है, तो P किसमें है, पहले वाले, अब पहले इसी को बनाओगे, एम पी बार, क्या मतलब हुगा, एम बाले से पी बाला हटा दो, इतनी लोकल लेंग्वेज में हम पढ़ाते हैं, कि सब दिमाद में भुझ जाना चाहिए, यह सर, यह मतलब नहीं है, इतनी तरीके से आप किताब में और कोई नहीं बताएगा, इसका मतलब क्या हुगा, एम ब एम बाले से पी बाला हटा दो, हटा दी हम रखी बाले से, बचा इतना एम, यह वाला एम बचा, यह सर, यह कह रहा है, जीरो है, जीरो के लिए लाइनिक जीच नहीं है, पहली हमने प्रमसेज आपको ड्रॉ कर दी, अब दूसरे किया और आईए, एम एस इक्वल टू जीरो तो क्या करना, एम और एस वाला सेर्कल देखो तीसरा वाला भूल जाओ, एम वाला और एस वाला हमने देखा, और क्या बोला है, एम एस, किसी में बाहर नहीं लेगा, किसी को किसी से नहीं अटाना है, तो एम एस का मतलब दोनों, जो एम भी है, और एस भी है, तो यह वाला एडिये कर दो दो आ यह जीरो है तुम बहुत जीरो है कि मतला इसको भी सेटिंग होना है यह जिए अच्छा कुछिन पूछा वेटा तुम्ने यह हो गई यह सब्सक्राइब गलत है शर हां गलत है यह हो इसको भी पूरा आपकर बनाना है यहां पर आगकी जो चैक आएगी प्रॉस रोच आएगा इतने पोर्चन में ये सही हुगा आप इसके अलावा बोला है कि अंप्लूजन देख लीजिए अंप्लूजन बोला है SP equals to 0 होना चाहिए SP वला पोर्चन यह हुगा कि 0 है नहीं है आधा है